अर्श से फर्श तक पहुंचने की जब बात बिहार के नेताओं की की जाएगी तो मुकेश सहनी का नाम सबसे पहले होगा। 2020 में जब बिहार विधानसभा का चुनाव हुआ था तो बड़े तेवर के साथ महागठबंधन छोड़कर एनडीए में शामिल मुकेश सहनी हुए थे। सिमरी बख्तियारपुर से चुनाव भी लड़ा, लेकिन जनता ने उन्हें औंधे मुंह गिराने का काम किया। उसके बावजूद विधान पार्षद बन के मंत्री मुकेश सहनी बने और वर्तमान में अभी मंत्री भी हैं। काफी तामझाम के साथ अपने पार्टी का विस्तार यूपी में किया और जिस प्रकार से एक सौ पैंसठ सीटों पे अपने उम्मीदवार उतारे और जिस प्रकार से लगातार BJP पर हमला बोला, लगातार Yogi और मोदी को निशाने पे लिया और सीधे तौर पे कहा था कि जो इतिहास यूपी में वो रचेंगे वो याद किया जाएगा और सरकार तो वही बनाएंगे। अब आप समझिए, कई नारों के साथ एक सौ पैंसठ सीटों पे मुकेश सहनी ने चुनाव भी लड़ा था, लेकिन Yogi जी ने वैसा पठान मारा, वैसा औंधे मुंह गिराया मुकेश सहनी को कि मुकेश सहनी कहीं के नहीं रहे। अब देखिए, पता है जिस प्रकार से पूरे मामले की बात कर ली जाए तो मुकेश सहनी के आवास के पास हम करें, मुकेश सहनी अभी नहीं है, रांची शायद वो पार्टी विस्तार करने गए। और जिस प्रकार से काफी कहा जा सकता है कि जो यूपी में जो नतीजे आए हैं वो कहीं ना कहीं जमानत भी नहीं बचा पाए मुकेश सहनी। सीधे तौर पे कहा जा सकता है कि जिस प्रकार से बड़े तेवर के साथ, बड़े आक्रामक के साथ यूपी में जब वो चुनाव प्रचार करने जाते थे, जो एक सौ पैंसठ सीटों पे अपने उम्मीदवार उतारे थे, उसके बाद एक भी खाता नहीं खुल पाया। अब हालात देख लीजिए कि बिहार BJP के तमाम जो बड़े लीडर हैं, जो नेता हैं, विधायक हैं, वो लगातार मुका-, मुकेश सहनी पर हमलावर हैं और मुकेश सहनी से इस्तीफा मांग रहे हैं और सीधे तौर पे कह रहे हैं कि जिस मिलन के साथ बिहार में सरकार बनी थी और लगातार यूपी में जो Yogi का खेल बिगाड़ने के लिए मुकेश सहनी गए थे, वो खेल तो नहीं बिगाड़ पाए, लेकिन अपना खेल जरूर बिगाड़ लिया। और वहीं अभी विधान पार्षद मुकेश सहनी के टर्म की बात कर ली जाए, समय की बात कर ली जाए, तो कुछ ही महीनों में उनका विधान पार्षद का टर्म जो है वो खत्म भी होने वाला। और इसको लेके लगातार तेज प्रताप यादव भी लगातार निशाना साधते रहे कि हाँ, उनका रिचार्ज अब खत्म होने वाला है। तो समझिए, मुकेश सहनी ना घर के रहे ना घाट के, और लगातार बिहार BJP के बड़े नेता जो हैं वो आक्रामक हैं, लगातार उन पर निशाना साध रहे हैं। और सीधे तौर पे जो बीच भंवर में जो मुकेश सहनी की नैया है वो कहीं ना कहीं फंसी हुई है और उनके अपने जो विधायक है वो भी हमेशा बीच-बीच में BJP का गुणगान करते हैं और उनको कहीं ना कहीं आंखें दिखाने का काम करते हैं। और देख लीजिए, चेहरा भले ही इनका मुस्कुराया होगा, दर्द कहाँ कहाँ होगा शायद बता भी नहीं पाएंगे। अब समझिए कि आने वाले समय में एक बार फिर से BJP की सरकार बनी है और सीधे तौर पे Yogi जो है बिहार के लिए उपयोगी साबित हुए हैं। और मुकेश सहनी ने जो पीठ ठोका था, खुद को सन ऑफ मल्ला कहा था, ना घर के रहे ना घाट के, अब आने वाले समय में पता चलेगा कि BJP क्या अंजाम देती है, किस प्रकार से मुकेश सहनी को चोट देती है। ये तमाम चीज़ें जो हैं वो आने वाले समय में साफ हो जाएगा। लेकिन कहा जा सकता है कि बिहार के जो राजनीति है उसके आज भी मुकेश सहनी अभी कच्चे खिलाड़ी कहे जाएंगे। रोहित, NBC 24 Patna.